सिंप्लिशियल कॉम्प्लेक्स को हम uh, ने स्टार्ट किया हुआ है टॉपिक को। तो सिम्प्लिशियल कॉम्प्लेक्स की पहले हमने डेफिनेशन देखी, डेफिनेशन के बाद जो है उसकी डिफरेंट उसके अंदर जो नोटेशंस हैं या जो हम उसको डिफरेंट चीज़ें देखते हैं उसको हमने स्टडी किया। अब क्या है कि हम सिम्प्लिशियल कॉम्प्लेक्स की जो है वो कुछ एग्जांपल्स देखेंगे इस वीडियो में। फॉर एग्जांपल इस वीडियो में हम ग्राफ्स को देखेंगे। What is a graph? G, let G be a finite simple graph. It means कि G there is uh, G has no loops और मल्टीपल एजेस। तो uh, जिन लोगों के लिए ग्राफ की नोटेशन नहीं है उसके लिए मैं कुछ एक दो बातें जो हम यूज़ करेंगे ग्राफ्स की uh, वो मैं यहाँ पे डिफाइन करने जा रहा हूँ कि let consider the graph. Okay, इस ग्राफ के अंदर क्या है कि आपके पास V1, V2, V3, V4 और V5 ये वर्टिसेस हैं, नोड्स हैं, ठीक है। और उसके बाद V1, V2 के दरमियान एक एज है, V2, V3 के दरमियान एक एज है, V3, V4 के दरमियान एक एज है, and then V2, V3, V4 के दरमियान एक एज है। ओके, और V5 जो है उसके साथ कोई एज या कोई वर्टेक्स है वो एज शेयर नहीं कर रहा। इसको हम बोलते हैं कि V5 जो है वो आइसोलेटेड वर्टेक्स है। तो ग्राफ क्या है? Graph basically collection of two sets. एक सेट V जिसको हम बोलते हैं कि ये set of vertices of graph G है, एंड दूसरा है सेट E। E क्या है? That is collection of set of edges of E। Okay, अब इस ग्राफ के अंदर पांच वर्टिसेस थे V1 से लेके V5 तक, और उसके बाद इस ग्राफ के अंदर चार एजेस हैं V1, V2, V2, V3, V3, V4 and V2, V4। तो ये कलेक्शन एज ए होल हम कहते हैं ये ग्राफ है। कैसे ग्राफ है कि it is collection of vertices, set of vertices and set of edges. अच्छा, इस ग्राफ को अगर गौर से देखें तो इस ग्राफ के अंदर V1 और V2 के दरमियान एक ही एज है। मल्टीपल एजेस उस वक्त होते हैं जब V1 और V2 के दरमियान आपके पास एक से ज्यादा एज हो। ओके, और दूसरा क्या है कि लूप किसको बोलते हैं? लूप एक ऐसा एज होता है जो V एक वर्टेक्स से स्टार्ट होता है उसी वर्टेक्स पे खत्म होता है। अगर मैं V1 और V, V1 से एक एज स्टार्ट करूं और वापस उसे V1 पे ले आऊं तो वो एक लूप की फॉर्म बनती है, उसे लूप बोलते हैं। अगर किसी ग्राफ के अंदर ना तो मल्टीपल एजेस हो और ना ही कोई लूप हो, then we call that graph as a simple graph. तो इस एग्जाम्पल के अंदर हम सिर्फ और सिर्फ जो है वो सिंपल ग्राफ को कंसिडर कर रहे हैं। ओके, तो सिंपल ग्राफ मीन्स के there is no loop, there is no multiple edges. सिर्फ हम उसको उस ग्राफ को ले रहे हैं जो कि सिंपल है। Then the graph G is a one dimensional simplicial complex on the vertex set VG, where VG is equal to V1 up to Vn. Uh, then the uh, the VG is the vertex set of graph G.
कि कोई भी ग्राफ ले लें, वो ग्राफ जो होगा वो एक वन डायमेंशनल सिम्प्लिशियल कॉम्प्लेक्स होगा। कि जैसा कि अभी हमने ये ग्राफ देखा था, तो इस ग्राफ के अंदर जो है ये आपके पास जितने भी एजेस हैं वो बेसिकली अगर इस ग्राफ को, इस शेप को एज ए मैं सिम्प्लिशियल कॉम्प्लेक्स देखूं तो ये जितने भी एजेस हैं ये सारे के सारे जो हैं ये फैसेट्स हैं। और उसके बाद वी फाइव जो है, वी फाइव भी एक फैसेट है क्योंकि वी फाइव जो है वो किसी और फेस के अंदर कंटेन नहीं कर रहा। सो वी फाइव भी एक फैसेट है और बाकी सारे जितने भी एजेस हैं वो फैसेट्स हैं। अब जब फैसेट सारे के सारे एजेस ही फैसेट हैं, इसका मतलब इस ग्राफ की जो डायमेंशन है वो वन के इक्वल है। For example the graph G is this graph. तो इस ग्राफ को हम, इसका मतलब ये हुआ कि दो तरीकों से लिख सकते हैं। एक तरीका कौन सा है कि हम इस ग्राफ को uh, दो सेट्स की फॉर्म में लिखें, एक सेट सेट ऑफ वर्टिसेस और एक सेट जो कि सेट ऑफ एजेस है, एजेस जो है। एट द सेम टाइम अगर मैं इसी ग्राफ को एज ए सिम्प्लिशियल कॉम्प्लेक्स लिखूंगा तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि वो जो सेट ऑफ वर्टिसेस है ना उसको सिंगलटन्स की फॉर्म में हम लिखेंगे। V one singleton, V two, V three, V four, V five, सारे के सारे वर्टिसेस हैं वो सिंगलटन्स की फॉर्म में लिखेंगे। देन जो आपके पास एजेस हैं उसको भी हम V one, V two, V two, V three, V three, V four और वी टू, वी फोर की फॉर्म में उसको अलग से लिखेंगे। तो ये कलेक्शन सारी की सारी जो हो जाएगी ये आपके पास एक सिम्प्लिशियल कॉम्प्लेक्स होगा। अब क्वेश्चन ये है कि क्या ये सिम्प्लिशियल कॉम्प्लेक्स जो है, क्या ये सिम्प्लिशियल कॉम्प्लेक्स प्योर है? नो, नॉट ऑलवेज। हर ग्राफ जो है वो ज़रूरी नहीं है कि प्योर हो, क्योंकि अगर वो आइसोलेटेड वर्टेक्स उसके अंदर है तो इसका मतलब ये हुआ कि वो ग्राफ जो है वो आपके पास प्योर नहीं हो सकता, क्योंकि वर्टेक्स की डायमेंशन जो है वो जीरो होती है और एज की डायमेंशन जो है वन होनी चाहिए। और प्योर के अंदर क्या होना चाहिए? प्योर के अंदर जितने भी फैसेट्स हैं उन तमाम फैसेट्स की डायमेंशन जो है वो सेम होनी चाहिए।